आजकल की दुनिया ऐसी हो गई है दोस्तों कि आप जब घर से बाहर निकलते हैं तो लोग आपको चूना लगाने के लिए तैयार बैठे रहते हैं, चेहरे पे नकाब लगाए रहते हैं। बहुत सारे लोग second hand car खरीद के पछताते हैं, उन्हें रिग्रेट फील होता है क्योंकि उस कार में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम निकल आता है, वो चलाते कम है बनाते ज़्यादा है। जब आपको ख़राब कार मिल जाती है ना दोस्तों, तो दिमाग का दही हो जाता है, दिमाग बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाता है। जिस खुशी के लिए आपने लिया था वो परेशानी में बदल जाती है। तो अगर आप फर्स्ट टाइम कार ले रहे हैं तो किन बातों को आपको ध्यान देना चाहिए, कुछ खास पॉइंट मैं इस वीडियो में बताने वाला हूं, तो बिना स्किप किए हुए इस छोटी सी वीडियो को देखिए और एक स्पेशल लाइक तो भाई के लिए बनता है। सबसे पहले तो दोस्तों कॉन्ग्रेचुलेसन आपको कि आप अपनी मेहनत की कमाई से एक कार खरीदने वाले हैं और आपके सपने पूरे हो रहे हैं। Second hand car खरीदना दोस्तों एक स्मार्ट चॉइस होता है, लेकिन कभी-कभी हम गलती क्या कर देते हैं कि जो ऑथराइज्ड डीलर होते हैं, जो ब्रांडेड डीलर होते हैं, उनसे हम ना लेकर के किसी अनजान नॉन ट्रस्टेबल डीलर से खरीद लेते हैं। ऐसा नहीं है दोस्तों कि रोड साइड में जितने भी डीलर हैं वो ख़राब डीलर होते हैं, लेकिन कुछ डीलर आपको ऐसे मिलेंगे उनमें से जो एक बार आपने उनसे कार ले लिया तो दोबारा आप उन्हें वापस भी करने जाएंगे तो वो वापस नहीं करेंगे। एक बात आप हमेशा ध्यान रखिए, आप कार कहीं से भी खरीदें, किसी से भी खरीदें, उनसे लिखवा लें कि भाई अगर कार में कोई प्रॉब्लम हुआ तो हम पाँच दिन के अंदर ही इसे चेंज कर सकते हैं। और अगर आप ऑथराइज्ड डीलर से लेंगे तो आपको ये कहने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, वो खुद आपको कहेंगे कि अगर इसमें कोई प्रॉब्लम हुआ तो हम चेंज करके दूसरी दे देंगे या फिर आपकी समस्या का समाधान करेंगे। दूसरा पॉइंट ये है कि हम जब पहली बार कार खरीदने वाले होते हैं तो हमारा एक्साइटमेंट का लेवल इतना ज़्यादा हाई रहता है कि हम डीलर की बातों में आके उसकी ही बात को समझ के, उसी की बात को सही समझ के उस पर भरोसा कर लेते हैं और वो कार उठा लेते हैं। तो आपको अपना सूझबूझ, अपना दिमाग लगाना है। अगर आप फर्स्ट टाइम ले रहे हैं तो आपको अकेले नहीं जाना है, अपने दोस्त को ले जा सकते हैं जिन्हें कार का अच्छा खासा एक्सपीरियंस है, या फिर आप अपने साथ मैकेनिक ले जा सकते हैं। अगर ये दोनों काम आप नहीं करेंगे तो आप सीधा उस कार को लेकर उस कार के सर्विस सेंटर चले जाइए और वहाँ पे पता कर लीजिए कि भाई इसमें कितना खर्चा आएगा। क्योंकि प्रॉब्लम तब आ जाती है जब आप भरोसे पे कार ले लेते हैं और जब आप कार को लेके आते हैं, जब आप उस कार की सर्विस कराते हैं तो आप प्रॉब्लम पे प्रॉब्लम, प्रॉब्लम पे प्रॉब्लम आते जाता है। और थर्ड पॉइंट ये है कि जो भी कार आप ले रहे हैं उसका इंस्पेक्शन तो आपको अच्छे से करना ही है। किस तरह से चेक करना है ये मैंने पहले की भी वीडियो में बताया है और आप जानते ही हैं कि किस तरह से चेक करना है। आपको पूरा बॉडी उसका चेक करना है, एक्सीडेंटल है कि नहीं ये देखना है। सर्विस रिकॉर्ड कार का मिल जाए तब तो सोने पे सुहागा हो जाता है। कार रिपेंट होगी ना दोस्तों तो वो चल जाएगा, क्योंकि सात साल आठ साल Purani Car अगर होती है तो पेंट होता ही है। और आजकल इतना ज़्यादा ट्रैफिक हो गया है कि बम्पर वगैरह पेंट होना तो नॉर्मल सी बात हो गई है। लेकिन आपका बोनेट चेंज नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर बोनेट चेंज हुआ ना तो आप समझ लो कि वो सामने से ठुकी है और बाद में वो कार काफ़ी प्रॉब्लम दे सकती है। जो भी कार आप खरीद रहे हैं उस कार का एसी ठीक से काम कर रहा है कि नहीं, इंजन नॉइज़ तो नहीं कर रहा है, पिकअप ठीक तो है, इस तरह की सारी चीज़ें आपको अच्छे से चेक करनी है। क्योंकि अगर एसी से अगर आपकी ठंडी हवा नहीं आ रही है तो डीलर आपको कहेगा एसी का गैस खत्म हो गया, और जब आप उस कार को खरीद लेंगे और जाएंगे कार का एसी में गैस भरवाने, तब आपको पता चलेगा इसका ब्लोअर, इसका कंडेंसर, इसका कंप्रेसर सब खराब है। आपको उस कार का एसी बनाते बनाते बीस पच्चीस हज़ार रुपये लग जाएगा। इतने में तो आप अपने घर का नया एसी खरीद लेते हैं। इस तरह से दोस्तों बहुत तरह की समस्या आ जाती है अगर आपने गलत कार खरीद ली है तो। इसीलिए हड़बड़ा के कार आपको नहीं खरीदनी चाहिए, थोड़ा सा टाइम आपको देना चाहिए। और जो भी कार आपने डिसाइड कर लिया है कि हाँ भाई मुझे तो यही कार लेनी है, तो उस कार का पाँच छः जगह आप टेस्ट ड्राइव लीजिए। इससे क्या होगा ना, आपको पता चल जाएगा कि इस कार का बिहेवियर कैसा है, और वो चार पांच कारें जो आपने अलग-अलग चलाई हैं उनमें से जो आपको बेस्ट लगे वो कार आप ले सकते हैं। बहुत सारे लोग क्या करते हैं, अपने पैसे बचाने के लिए सस्ती कार खरीद लेते हैं। मतलब होता क्या है कि कोई कार अगर दो लाख बीस हज़ार में उन्हें मिल रही है तो वो कोशिश करते हैं कि भाई हम एक सत्तर वाला कार खरीद लेते हैं। अगर प्राइस आपको पचास हज़ार रुपये दोस्तों अगर आपको सस्ता मिल रहा है तो आप समझ ही सकते हैं कि उसमें कितना खर्च हो सकता है। तो आपको लालच में आके कम पैसे में सस्ती कार नहीं खरीदनी चाहिए। अगर कार की कंडीशन अच्छी है, बीस तीस हज़ार रुपये ज़्यादा भी लग रहे हैं तो आपको कंजूसी नहीं करनी चाहिए, आपको अच्छी कार ही खरीदनी चाहिए जो फुल कंडीशन में हो। लोग कहते हैं कि second hand car खरीद रहे हैं तो उसमें थोड़ा बहुत तो प्रॉब्लम रहेगा। दोस्तों थोड़े बहुत प्रॉब्लम चलेंगे, लेकिन इंजन में प्रॉब्लम, एसी में प्रॉब्लम, स्टीयरिंग में प्रॉब्लम, बोनेट चेंज, ये सब नहीं होना चाहिए। इससे पहले second hand car के बारे में हमने ऑलरेडी तीन चार वीडियो बना दी हैं, उस वीडियो को देखना बिल्कुल भी मत भूलिएगा दोस्तों। आजकल OLX पे भी बहुत सारे CAR dealer आपको मिल जाते हैं, तो अगर आप OLX से भी चेक कर रहे हैं ना तो वहाँ पे भी देख लें कहीं वो CAR dealer तो नहीं है। और सबसे बड़ी बात यह है ना कि जिन लोगों को कार का एक्सपीरियंस नहीं होता है, जो लोग पहली बार कार खरीद रहे होते हैं, उन्हें उतना समझ में नहीं आता, वो इनोसेंट होते हैं, वो बातों में आ जाते हैं डीलर के और वो कार खरीद लेते हैं भरोसे में। और कार का एक्सपीरियंस ऐसा है ना दोस्तों कि अगर आप पहली बार कार खरीद रहे हैं तो जब तक आप खरीदेंगे नहीं आपको एक्सपीरियंस नहीं होगा, और जब आप एक बार कार खरीद लेंगे तो आपके पास एक्सपीरियंस ही एक्सपीरियंस रहने वाला है। तो second hand car ले रहे हैं तो ज़्यादा डरिए मत, अच्छी कंडीशन की अच्छी कार उठाइए। जो भी कार खरीदें उसका टेस्ट ड्राइव अच्छे से ले लें, उसका सस्पेंशन चेक करें, उसके इंजन में कहीं नॉइज़ तो नहीं आ रहा है, कहीं कोई प्रॉब्लम तो नहीं आ रहा है, हाई स्पीड में जब आप चला रहे हैं तो स्टीयरिंग दाएं बाएं तो नहीं भाग रहा है, एसी फुल चिल्ड तो कर रहा है। इस तरह की बहुत सारी बातें आप देख लीजिए और उसके बाद एक अच्छा डिसीजन लेके एक अच्छी कार आप उठा लीजिए। आजकल second hand car के भाव इतने ज़्यादा बढ़ गए हैं दोस्तों कि मैं क्या बताऊं। आजकल इंडिया में सौ में से चालीस परसेंट New Car बिकती है तो साठ सत्तर परसेंट जो है ना second hand car बिकती है। अभी नई कार तो महंगी हुई है, second hand car market में Used Car का भी प्राइस बढ़ गया है। जो लोग भी अपनी कार पे ज़्यादा खर्चा करना नहीं चाहते हैं, पहली बार कार खरीदना चाहते हैं, तो वो लोग जापानीज़ कार उठाते हैं।
आप शुरू शुरू में मारुति की कार पसंद कीजिए या फिर टोयोटा की, दोनों की रिलायबिलिटी एकदम ज़बरदस्त है। इनका आप डीजल ले लें या फिर पेट्रोल, अगर कार की सर्विसिंग सही से हुई है तो कोई प्रॉब्लम आता नहीं है। चाहे आपका बजट दो लाख हो या फिर पाँच छः लाख, होंडा सिटी आपको मिल जाती है। मारुति की लेना चाहते हैं तो आपको वेगनार मिल जाता है, स्विफ्ट मिल जाता है। हुंडई के लेना चाहते हैं तो आपको आई टेन ग्रैंड मिल जाता है, आई ट्वेंटी मिल जाता है। ये सब पाँच लाख के अंदर में एक बेहतरीन कार का ऑप्शन बन जाता है। अगर आप पहली बार कार ले रहे हैं तो शुरू शुरू में आप इन्हीं कंपनियों की कार खरीदें, स्कोडा, वी डब्ल्यू की तरफ ना जाएं, क्योंकि स्कोडा और वी डब्ल्यू की जो कारें हैं ना एक नंबर है, शेर की तरह दहाड़ती हैं। लेकिन अगर उसका मेंटेनेंस ठीक से नहीं किया हुआ होगा ना तो उसका सर्विस में आपको अच्छा खासा खर्चा आ जाएगा और आपका सेकेंड कार का एक्सपीरियंस खराब हो जाएगा। तो पहले आप इन कारों से स्टार्टिंग करें, एक्सपीरियंस करें कारों का, और उसके बाद आप जर्मन कारों की तरफ बढ़ें। और ज़्यादा घबराइए नहीं दोस्तों, second hand car खरीदिए, चलाइए, एक्सपीरियंस कीजिए और उसके बाद एक्सचेंज करके और कोई दूसरी कार खरीद लीजिए।
लेकिन मैंने एक स्पेशल वीडियो बना दिया है कि अगर आप सेकेंड हैंड लग्जरी कार लेना चाहते हैं, Audi, B M W, Mercedes type, तो क्यों आपको लेनी चाहिए, क्यों आपको नहीं लेनी चाहिए, तो उस वीडियो को भी देखना दोस्तों बिल्कुल भी मत भूलिएगा। उस वीडियो को ज़रूर देखिएगा इस वीडियो के बाद। जब भी हम कार लेने जाते हैं दोस्तों तो CAR dealer जो है ना, जो second hand car बेचते हैं, वो बताएंगे आपको इसकी एज कितनी है, ये पाँच साल पुरानी है, दस साल पुरानी है, पंद्रह साल पुरानी है, इस तरह से वो आपको बताएंगे। और दूसरा बात वो आपको ये बताएंगे कि ये एक्सीडेंटल नहीं है और ये अस्सी हज़ार चली है, पचास हज़ार चली है, इस हिसाब से चली है। निन्यानवे परसेंट डीलर आपको यही बोलेंगे कि एक लाख से कम ही चली है, चाहे वो कार थर्ड ओनर हो, फोर्थ ओनर हो। और इस बात से दोस्तों कोई भी मतलब नहीं होता है कि कार एक लाख चली है तो क्या कार ख़राब हो जाएगी। अगर उस कार का मेंटेनेंस अच्छा से किया होगा, टाइम टू टाइम सर्विस होगी और time to time part change हुए होंगे, तो उस कार में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। डीजल कार तो पचपन छः छः लाख चल जाता है, कुछ नहीं होता है। तो किलोमीटर से आपको ज़्यादा परेशानी नहीं होनी चाहिए। दूसरी बात आती है दोस्तों एज second hand car में कितने पुरानी है। अभी दोस्तों सिनेरियो ऐसा है कि second hand car market में second hand car का प्राइस काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया है। कार की जो एज है ना दोस्तों, उसी हिसाब से कार का प्राइस भी डिसाइड होता है। अगर कोई कार तीन साल पुरानी है तो उस कार का प्राइस जो है ना एक लाख से डेढ़ लाख ही कम हो पाता है, खास करके वो कार जो दस लाख के आसपास है। इसलिए second hand car market में अगर आप कोई कार खरीद रहे हैं, उस कार का प्राइस एक लाख से डेढ़ लाख ही आपको बच रहा है, तो वो कार मेरे नज़र में आपको नहीं लेनी चाहिए। इससे अच्छा आपको, क्योंकि नई कार जब आप ले लेंगे ना दोस्तों तो उसमें कोई खर्चा नहीं होगा, वारंटी में भी रहेगी, second hand car ठप्पा भी नहीं लगेगा और नई नई फीचर्स तो आपको मिल ही जाते हैं, नया फेसलिफ्ट मिल जाएगा। तो मेरे हिसाब से एक डेढ़ लाख बचाने के लिए आपको second hand car नहीं लेना चाहिए। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, पाँच लाख में जाते हैं तो यहाँ पे कार का जो है ना फिफ्टी परसेंट प्राइस कम हो जाता है। लेकिन second hand car market में अभी इतना ज़्यादा भाव बढ़ा हुआ है कि काफ़ी ज़्यादा आपको निगोशिएट कराना पड़ता है। लेकिन ये कार लेने में फ़ायदा होगा क्योंकि ये एक तो आपको 50 परसेंट, फोर्टी परसेंट से 50 परसेंट आपका प्राइस बच जाएगा, पैसा बच जाएगा, प्लस फीचर्स भी आपको अच्छे खासे मिल जाएंगे। जब भी कोई second hand car ले दोस्तों, कोशिश करें उस कार का टॉप मॉडल ही खरीदने की कोशिश करें, चाहे आपको बीस तीस हज़ार रुपये ज़्यादा देने पड़ जाए। टॉप मॉडल लेंगे तो आपको सेफ्टी फीचर्स भी बहुत तरह के मिल जाते हैं। और ज़्यादा पैसे आप बचाना चाहते हैं तो आठ से दस साल Purani Car आप खरीद सकते हैं। लेकिन यहाँ पे आपको एक बात का ध्यान रखना है कि भाई उस कार का सर्विस, उसका हिस्ट्री, उसका कंडीशन, एक्सीडेंटल है कि नहीं, कार में क्या-क्या प्रॉब्लम हो जाता है, क्योंकि आठ से दस साल के बाद ही लोग अपनी कार को बेचते हैं, उसे अच्छे से रगड़ लेते हैं और उसके बाद ही बेचते हैं। सौ में से आज के डेट में दोस्तों सौ में से फिफ्टी परसेंट ही लोग बचे हैं जो आठ दस साल चलाने के बाद अपनी कार को अच्छा मेंटेन करके रखते हैं, क्योंकि उनके दिमाग में यही चलता है कि अब तो बेचेंगे, पार्ट्स ख़राब हो रहा है तो होने दो, टेंशन नहीं है। तो ये सारी चीज़ें आपको देखनी है कि कार का कंडीशन कैसा है, सर्विस हिस्ट्री क्या है, एक्सीडेंटल तो नहीं है, एवरीथिंग आपको अच्छे से चेक करना है। यहाँ पे दोस्तों दस लाख की कार जो है ना आपको आसानी से दो से तीन लाख में मिल जाती है।